लोगसभा चुनाफ तोसर चौबीस का रण जीतने के लिए बीज़पी यूपी के प्रदेश अध्यक्ष फुपेंदर चौधरी ने आज अपनी नई टीम की खोश ना कर दी इस फिर बदल के जरिये बीज़पी ने ना केवल क्षित्रिय समेकरणों को साधने की कोशश की बलकि जातिय समेकरणों को भी साधने पर उसका फोकस चाहा दरैसर लोगसभा चुनाफ को लेकर यूपी में मिशन 80 में जुटी बीज़पी कोई कसर नहीं छोड़ना चाहती पिछले काफी समय से इस बात को लेकर चर्चाएं चल रही थी जिसके बाद आखिरकार शुक्रवार को पाइटी की ओर से नए जिला द्यक्षों की सूची को जारी कर दिया गया पिज़पी ने पार्टी संगठन के लिहा से ख्षेत्रवार 98 जिला द्यक्षों बनाए आगामी चुनावों को देखते हुए बीज़पी की नई टीम को काफी एहम माना जा रहा है इसे ही है इसी टीम के अधार पर हम लोग जो है दोजार चुनाव लड़ेंगे और बहुत दिनों से इसकी प्रतिक्षा थी बीच में कोई ने कोई चुनाव आ जाता था जिसके कारण जो है नए देख्चों की सुची जो है जारी नहीं हो पाई थी तो मानियो परदेश सिद्यक जी ने कुछ पुरानों को भी रखा है कुछ पुराने कुछ नए को ले करके एक अच्छी टीम बनी है और इस पर हम लोग 2024 का फ़तर इसी टीम के नितुर्त में करेंगे घोसी विरानसवा चुडाव में बीजेपी प्रत्याशी तारा सिंग चुहान की हार के बाद ऐसे बड़े सांगठनिक बदलाव की संभावना पहले ही जताई जा रही थी बीजेपी के शीर सा नितुर्तु की हरी जंडी न मिलने की वज़े से लंबे समय से ये लिस्ट अटकी पड़ी थी जिन जिलों में बीजेपी जिलाद्यक्ष लंबे समय से जमे थे उन्हें हटाया गया है चुनावों में खराब प्रदर्शन और स्थानी इस्तर पर संगठन के कारी प्रदर्शन की समिक्षा के आदार पर भी कुछ जिलाद्यक्षों की छुट्टी की गई है इस बार पूर्व विधायक और MLC को भी जिलाद्यक्ष का प्रभार सोंपा गया है मामी गंगर लक्षीपेस नियुक्त बनाया उसके बाद जो है मैं दो बार से विजयागा महमंद्षी हूँ पार्टी में हमारे संगठन में एक रीदे नीटी है सब लोग एक समान सब कारेकरता है बस दाइत की है किसी को कभी कुछ दाइत मिल जाता है कभी किसी को कुछ मिल जाता है कभी किसी को कुछ लेकिन काम सब का हम सब का एक काम सब गात निर्मा प्रसंतों नेत्रत को बहुत बहुत धनवाद देंगे और साथ में अपने उन देव दुल्लब कारिकरताओं को भी धन्यवाद देंगे कि उन्होंने पूरे कारिकाल में परदेश नेत्रत का, राष्टिय नेत्रत का, छेट नेत्रत का जो भी आदेश हुआ है मल्सी हंसराज विष्व कर्मा को बनारस का जिला अध्यक्ष बनाया गया है वहीं बलिया की कमान पूर्व विधायक संध्य यादव को सौपी गई है दूसरी तरफ आगरा बरेली समेट कई जिलों के जिलाद्यक्ष नहीं बदले गए है पुराने चेहरों पर ही भरोसा जताया गया है 2024 के लोकसबा चुनाओ के लिहाज से इन जिलाद्यक्षों के बदलाओ को काफी महत्वपूर्ण माना जा रहा है इस बदलाओ के जर्ये बीजेपी ना केवल ख्षेत्रिय समीकरणों को साधने की कोशिश करेगी बलकि जातिय समीकरण को भी साधने पर उसका फोकस रहेगा पिरो रिपोर्ट जी मीडिया तो बापको ये समझाते हैं कि आखिर कारकेस आधार पर जिला अध्यक्ष बदले कए हैं पीजेपी ने जो फैसला लिया है उसका आधार किया है जो दो टम या उससे ज्यादा समय से सिले की कमान संभाल रहे थे जो विधायक, MLC या मेयर बन गए थे जिनकी performance अच्छी नहीं या शिकायत मिल रही थी नए युवा और बिदाग चहरों को पार्टी मौका देना चाहती थी जातिये और एक्षित्रिय समिकरन साधनी की भी रण नीती है और इसलिए पार्टी ने कई जिलों के जिला अध्यक्षों को बदला है